दमपद गाथा कथा नंबर 71 या 71 ये राजग्रह के वेणुवन की अही पेत की कहानी है अही माने अभी तो सप बोलते हैं साप बोलते हैं पराने समय में नाग बोलते थे नाग और सब दोनों अलगर होते हैं नाग जो एक वन्स है एक लोगों के प्रकार हैं गोत है यानि कि जिससे नागरेक नगर, नागरन, नागलोई, नागालेंड, नागपुर, ये जितनी वी चीज़े हैं नागराजा, नाग करनिया ये सब उसी में आते हैं नाग और नागिन का मतलब है नाग का मतलब है पुरुस और नागिन का मतलब है उस वंस के नाग वंस के जो महिला है उसको नागिन बोलते है तो अही पेत का मतलब होता है कि जो व्यक्ति समुदाय से निकाला गया हो या समुदाय में ना रहता हो और जो जंगलों में बटकता रहता हो जंगलों में जाता आता रहता हो उसको पेत बोलते हैं और अही माने सब हो गया या उससमय का नाग तो नाग वन्स का वो ऐसा व्यक्ति था जो जंगलों में घूमता रहत जाता था तो उसका जो मुख था वो मनुष्य जैसा था उसका जो बाकी गोत या जो उसका वन्स था वो नाग था इसनिए उसको अही पेट करके बूला करते थे तो पेथ जो होते हैं, वो basically होड़े से दिमाग से mood होते हैं, वो कुछ भी cut-acker सकते हैं, यानि कि जो इस तरह से घूँता रहता है व्यक्ति जंगलों में, वो कोई भी क्रिया कलाब कर सकता है, वो मनुस्ये के सामाजिक क्रिया कलाब नहीं करता। इसलिए उनको पेत बोलते हैं पाली भासा में और संस्कायट भासा में परेत होते वे मनुस्य ही के रूप में हो मगर उनका जो दिमाग है वो जंगल जानवर जैसा हो जाता है कभी वो किसी को मारते हैं, कभी कारते हैं, कहीं कुछ नुकसान कर दिया कभी कहीं चड़ गे, कहीं कूद गे, कहीं बागे, कुछ नहीं कह सकते कि किस पल वो क्या करने वाले हैं और इसलिए समाज उनको सुविकार नहीं करता और उनको छोड़ देता है और वो जंगल में अपना जीवन काडते रहते हैं सिस्षे लक्ष्मन के साथ में जिसको पाली के अंदर लक्ष्मन बोलते हैं लक्ष्मन के साथ में जो महा मोगल्यान थे महा मोगल्यान अपने जो सिस्षे थे लक्ष्मन के साथ में यानि लक्ष्मन के साथ में लक्ष्मन पाली में बोलते हैं लक्ष्मन संस्काइद भासा में तोगी छे तो होता नहीं लख्षमन होता है खेत बोलते हैं पाली में और छेत बोलते हैं संस्काइद भासा में ऐसी लख्षमण में आदा के और खे आता है तो उसको बोलते है पाली में लख्षमण और जो संस्कायज भासा में आदे के और के को छे बोलेंगे तो लख्षमण हो जाता है तो चारीका पे निकले हुए थे तो उन्होंने उस पेत को देखा लख्रमण ने पूछा कि यह क्या है, किस तरह का यह क्रेक्टर है, क्या है तो जो महा मोगल लैन थे वो थोड़े से मुस्क्राए और चारिका करने के बाद में वो भगवान बुद्ध के साथ दिने में आये उन्होंने कहा कि आज उन्होंने पेत को देखा, अहीं पेत को देखा तो भगवान बुद्ध ने कहा कि जब मैं बोधी लाप प्राप कर रहा था निरुजना रिवर के किनारे, गंगा के किनारे, गया के अंदर, बोधी गया के अंदर तो वहाँ भी मैंने जब मैं प्राप कर रहा था पीच में मैंने इसको देखा था ये वहाँ भी हरकतें कर रहा था तो वो कहते हैं कि इसने ऐसा क्या किया जो ये पेत की तरह इसका वैफार हो गया और करता है तो उन्होंने बताया कि ये जो एक भिक्कु थे पराने समय में यानि कि कुछ समय पहले रहे होंगे उनकी कुटिया को आग भी इसने लगा दी थी ये mentally retired है यानि कि मनुष्य से जो ये पेथ है ये दिमागी रूप से उसी तरह का है जिस तरह से लोग जंगली जानवरों की तरह होते हैं ऐसा कहकर उन्होंने ये गाथा वहां कही जो गाथा नंबर 71 है नेही पापंकतंकंमंग सज्जु खीरंग वै मुच्चती डहंतंग बाल मनवेती भसमच्चनोग वै पावको नेही पापंकतंकंमंग का मतलब है ने माने नहीं ही माने वास्तव में पाप को कतंक माने जो काम है जो किया हुआ काम है और कंमंग माने काम को सज्जु खीर, खीरंग वे, सज्जु माने होता है तुरंत, खीरंग माने होता है, खीर जो बोलते हैं वो दूद को बोलते हैं पाली में, हम जो खीर खाते हैं, ये खीर बेसिकली यहां चावर डाल के हम बनाते हैं, पुरानी भासा में खीर को ही दूद बोलते थे, और जो ख खीर सागर बोलते थे यानि दूद का सागर तो सज्जू खीरंग वै मुच्चती का मतब है मुक्त होता है यानि कि तुरंत जो दूद है वै मुक्त होता है किसे मुक्त होता है दूद के गों से मुक्त होता है यानि कि दही में बदल जाता है रखा रखा दूद क्या होता है अ प्राब हो जाता है, जम जाता है, तो यानि कि उसको दूद के गुन से मुक्त होने में तुवंत नहीं होता है, पाइन रगता है, ऐसे ही वो करें नहीं पापंग कतंग कममंग, जो बास्ता में जो पाप किया हुआ है, वो जो पाप है, उसको जमने में, उसका परणाम आने मे समय लग जाता है देहंतंग बाल मनवेती देहंतंग का मतलब है आग आग को बाल मनवेती का मतलब है जो मूर है बाल माने मूरा मनवेती माने पीछा करता है यानि कि जो आग है वो मूर का पीछा करती है कैसे बस्म चनो वे पावको बस्मनच्छो तो भसमनच का मतलब है छन माने जो होता है वो होता है धका हुआ और भसमाने होता है राक जैसे धकी हुई राक में क्या होता है पाब को एब का मतलब जैसे वे का मतलब है यहाँ जैसे एब तो जैसे धकी हुई राक में पाब को आग होती है वैसे ही आग जो जलन है जो काम प पाप किया है वो पीछा करता है इसका सीधा सा अर्थ ऐसा है कि जिस परकार दूद को तुन्त दही नहीं बनता और उसको समय लगता है दूद को दही बनने में वैसे ही जो मुर्ख लोग हैं जो उसनोंने पाप किये हैं उन पाप का परणाम आने में रिजल्ट आने में थोड नीचे आग शुलखती रहती है और वो जलाती रहती है इसी परकार जो यह पाप करम है वो जलाते रहते हैं और वो कभी पीछा नहीं छोड़ते जो मुर्ख लोग हैं उनका यह इस परकार है गाथा नॉक्त काथा नमबर यह हमने सरकारी खजना चुड़ाया यह हमने कोई सरकार का या किसी राज्य का या किसी स्टेट का या जिले का या तैसिल का कोई नुकसान किया यह हमने जूट बोला या हत्या की या किसी मनुस्य को दवाया या उसको कुछला या उसकी भावनाओं को उसकी मन को उसकी बात को कुछ लाब तो हमें ऐसा लगता है कि हमें बड़ा तुर्णत लाब मिल गया कुछ पैसा मिल गया या हमें बड़ा अच्छा लगा या ऐसा लगा कि हमने बहुत बड़ा काम किया है तो ऐसा लगता है मूर्खो को कि इसका परड़ाम और इसका रिजल्ट नहीं आने वाला है मगर अनन्त जितने भी पाप कर्म हैं उनके रिजल्ट आती है या तो आपको राज्य या सरकार या इस्टेट आपको पनिस्मेंट करेगी आपकी F.I.R. लिखी जाएगी आपको सजा मिलेगी अगर आपको वहाँ से भी बच गए तो समाज यह जानता है कि आपने पाप किया है तो आपको कोई इज़त नहीं नहीं देगा आपके डरकी वज़े से कोई आपको बाबुजी कह दे आपको जी कह दे, आपको साहब कह दे, आपके नाम के पीछ जी लगाए तो वो इसलिए है क्योंकि आप गंदे व्यक्ति हो और वो आपसे कोई पंगा नहीं लेना चाहेता है आपसे कोई जगड़ा नहीं करना चाहेता है उसको अपनी सुख और सांती बहुत प्यारी है दरकी वैसे लगाया हुआ ये जी या सहाव या मिश्टर है या जो डरकी वैस से आपका सम्मान या नहीं होता है तो अगर वहां से भी आप समाजिक रूप से भी आप छुपा गए और बच गए अपने पापकरम को तो आपका पापकरम आपका परिवार जानता है कि कहां से पैसा आया कहां से गया आपके बच्चे जानते हैं आपके रिजदार जानते हैं और सब जगे इस बात का रिजदारों होता है कि तल तक इसके पास कुछ नहीं था भी कहां से आ गया या इसने उसको मारा या उसकी जमीन हलप ली या उसको उसने काटा या उसको पीटा या उसने उसको पतलत किया या जूटा मुगदमा लिखवाया, या इसको पढ़नी नहीं दिया, या इसको नोकर बना कर रखा, या इसको अग्यान बना कर रखा, या इसका शोषन करता रहा, या दुकान पे इसको पूरी तनका नहीं दी, इसके परिवार को बुरा दवा कर रखा, या इसकी पतनी का शो कलने हैं मगर मन से नहीं कर सकते ये ठीक ऐसे जैसे चोर अगर चोरी करके आए तो पतनी उससे चोरी करेगी चाहे हसी में कहे या मजाक में कहे अगर कोई हत्या करके आता है घर में और वो घर में आगे कहे कि मैंने उसको मार दिया तो कोई उसको प्रेज नहीं करेगा, कोई उसकी तारिफ नहीं करेगा, सब कहेंगे बहुत गंदा काम कैसे ने, कट जाएंगे, हो सकता है बच्चे छोड़ शाड़के चले भी जाएं, और जैसी मौका मिलता है उड़ो भी जाते हैं, बापस नहीं आते हैं, जतिन नहीं करते मर जाता है आदमी तब भी नहीं आते, और अगर वहां से भी बच गया, तो स्वैम को अपनी निगा में क्या कहेगा, क्योंकि उसे किसे चुपाएगा, स्वैम कर गया है, तो स्वैम तो जानता है, तो स्वैम के अंदर ही जीवन भर इस बात को अगनी जलती रहेगी, जलात है, चाया भले ही आदमी हजार बहाने अपने आपको लगा ले, तो वो उसको खुदी अंदर जलाते रहेंगे, जैसे राख के नीचे आग तब की रहती है, जलाती रहती है, और अगर इससे भी बच गया, तो जो नेक्श्ट बर्थ लेगा, वो पाप करम के साथ जाएगा, ये भगवान बुद्ध ने देखा, भगवान बुद्ध ने बताया कि अगला जनम जो होता है, वो कैसे होता है, पिछले वाले अच्छे करम और पिछले वाले खराब करम साथ चलते हैं, और उसी के हिसाब से उसको रिसीवर मिलता है, रिसीवर का मतलब है कि अगला जो जन है इसलिए पापि आदमी का बिना पाप करम के दंड भुकते या अच्छे आदमी का अच्छे करम भुकते कोई result नहीं है, या अच्छे आदमी को अच्छे result बिलेंगे ही मिलेंगे और खराब को खराब result मिलेंगे ही मिलेंगे ये सद्धान्त है जो पटिच्च समुखपात के अंदर कैसे जन्म होता है उसमें भवान बुद्ध ने जो वैसाक पूर्णमा के दिन बुद्ध पूर्मा के दिन उन्होंने तीसरे पहर में रात को देखा धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में चाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी दूतियं पी धम्मं मर्सेणं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी दूतियं पी संगं सरेणं गच्छामी बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी तर्थियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी तर्थियं पी संगं सर्णं कच्छामी साथु, साथु, साथु कामेस मिच्च चरविर्मनी सिक्खापदं स्माधियामी कामेस मिच्च चरविर्मनी सिक्खापदं स्माधियामी कामेस मिच्च चरविर्मनी सिक्खापदं